हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों नई रिक्रूटमेंट की इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट ग्रामीण डाक सेवक की post के लिए है India Post में, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस के अंडर आती है। post office की एक तरह से रिक्रूटमेंट है जिसमें कि बिना एग्जाम, बिना इंटरव्यू और बिना एप्लीकेशन फीस के जो है वो आप अप्लाई कर सकते हैं। किसी तरह का इंटरव्यू नहीं होगा, किसी तरह की जो है वो एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा, किसी तरह का जो है आपसे फीस नहीं वो चार्ज करेंगे अगर आप एस सी, एस टी और फीमेल कैंडिडेट हैं। बाकी अगर आप आते हैं जनरल ओबीसी से तो आपको जो है वो फीस पे करनी पड़ेगी मात्र सौ रुपये। और अगर आपकी इसमें सिलेक्शन हो जाती है तो एक तरह की गवर्नमेंट जॉब आपको जो है वो अपने ही एरिया में जो है वो मिल जाएगी, वो भी post office की। तो अगर आप सिलेक्ट होते हैं तो बहुत अच्छी बात है, बाकी अप्लाई करने की फीस नहीं है तो ज़रूर अप्लाई करिएगा। इसके ऊपर मैंने जो है वो पहले वीडियो बनाया था जिसमें कि सर्कल था झारखंड और पंजाब। अभी दोबारा से एक नया नोटिफिकेशन आया है नॉर्थ ईस्टर्न में जिसमें वन थाउजेंड के करीब वैकेंसीज है। कंप्लीट वैकेंसीज जो है वो हो चुकी है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड की, जिसके लिए जो है आप अभी भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जिस भी स्टेट के लिए, जिस भी सर्कल के लिए आप अप्लाई करें, वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। अभी मान लीजिए अगर आप पंजाब के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो पंजाब की लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए पंजाबी। नॉर्थ एंड ईस्टर्न के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। झारखंड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। बाकी और भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है जिसके बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो मैं आपको बताता हूं कि यहाँ पे जो है आपको कुछ भी सोचने जो है कि ज़रूरत नहीं है अप्लाई करने से पहले, सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। India Post से रिलेटेड ग्रामीण डाक सेवक है क्या, क्या काम करना पड़ता है, कैसे सिलेक्शन होगा, कितने लोगों के चांसेस हैं, कौन-कौन से लोग जो है वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्या एज क्राइटेरिया है, सभी चीज़ें जो है वो डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, bell icon को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली Job Update आपको टाइम पे मिल जाए। तो इस रिक्रूटमेंट की जो स्टार्टिंग डेट है वो बारह ग्यारह दो हज़ार बीस है, यानी कि आवेदन शुरू हो चुके हैं। ग्यारह बारह दो हज़ार बीस तक चलेंगे, यानी कि दिसंबर की इलेवन तारीख तक जो है ये नोटिफिकेशन जो है वो रहेगी और इसके लिए आप आवेदन कर पाएंगे। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, फीस फी जो है वो फीस पे करनी है, उसके बाद Apply Online पे क्लिक करके अप्लाई जो है वो करना है। लेकिन ये जो है चीज़ें बात की है, सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि नोटिफिकेशन में क्या लिखा गया है और कैसे आपका सिलेक्शन जो है वो होने वाला है। सबसे पहले डाक सेवक का काम क्या होता है। ग्रामीण डाक सेवक का काम जो है वो ग्राम के अंदर होता है, यानी कि गांव के अंदर होता है, विलेजेस के अंदर होता है, जिसमें आपको ऑफिस प्रोवाइड करा जाता है, इलेक्ट्रिसिटी होती है, जिसमें थोड़ा बहुत सेल्स का काम होता है और थोड़ा बहुत जो है वो ऑफिस वर्क होता है। अभी सेल्स का काम क्या है, स्टैम्प सेल करनी पड़ती है, और जो बैग्स वगैरह हैं जिसमें मेल्स होती है उनको इधर से उधर जो है वो कई बार ट्रांसफ़र करना पड़ता है, असिस्ट करना पड़ता है ब्रांच post मास्टर को या सब post मास्टर जो होते हैं उनको, ताकि ये सारा जो कार्य प्रणाली है, जो काम है ऑफिस का, डिपार्टमेंट का, post office का, वो आराम से जो है वो स्मूथली चलता रहे। और भी बहुत सारे काम होते हैं जैसे स्टेशनरी वगैरह को जो है वो अरेंज करना या कोई चीज़ ख़त्म हो जाती है उसको जो है वो विलेज तक पहुंचाना, ये सारा काम जो है वो होता है। इसलिए जो है साइकिलिंग भी इसमें मांगी जाती है। बाकी अगर आप जो है वो टू व्हीलर चला लेते हैं तो ये जॉब आपके लिए हो सकती है। अभी आगे बढ़ते हैं, अठारह से लेकर चालीस साल तक की एज वाले अप्लाई कर सकते हैं। बारह ग्यारह दो हज़ार बीस तक आपकी एज अठारह से कम और चालीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बाकी age relaxation as per government rule मिलेगी जैसा कि पहले मिलती आई है। उसके अलावा दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो ये थोड़ी समझने वाली है। टेंथ पास मांगा गया है, साथ में पासिंग मार्क्स होने चाहिए मैथमेटिक्स में और लोकल लैंग्वेज और इंग्लिश में। अगर इनमें से एक सब्जेक्ट में भी आपके मार्क्स जो है वो पास पासिंग मार्क्स नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर अप्लाई भी कर पाएंगे तो बाद में सिलेक्शन नहीं होगा। उसके अलावा दोस्तों जो है कंप्यूटर लैंग्वेज जो है, कंप्यूटर माफ़ कीजिएगा, नॉलेज जो है वो आपके पास होनी चाहिए। बेसिक कंप्यूटर नॉलेज का सिक्सटी डेज़ का कम से कम सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, चाहे गवर्नमेंट, स्टेट इंस्टीट्यूट या प्राइवेट इंस्टीट्यूट से हो। लेकिन अगर नहीं है तो ट्वेल्थ तक आपने जो है वो पढ़ी होनी चाहिए कंप्यूटर एजुकेशन। अगर नहीं पढ़ी है तो सर्टिफिकेट चाहिए, अगर पढ़ी है तो फिर ज़रूरत नहीं है किसी भी सर्टिफिकेट की, आप अप्लाई कर सकते हैं। टू व्हीलर चलाना आना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको शुरुआत में भी बता दिया कि थोड़ा बहुत जो है वो काम होता है इधर उधर जाने का, इसलिए जो है ये चीज़ जो उन्होंने मांगी है। उसके अलावा दोस्तों बात करें एप्लीकेशन फ़ीस की तो सौ रुपये की फ़ीस जो है वो मांगी गई है general, OBC, economically weaker section के लिए। बाकी female candidate, SC ST candidate, PWD candidate के लिए किसी भी तरह की फ़ीस का क्राइटेरिया नहीं रखा गया, वो बिना फीस के जो है इस ग्रामीण डाक सेवक की post के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा बात करते हैं सिलेक्शन क्राइटेरिया की, जिसको कि समझने की ज़रूरत है। मेरिट बेसिस पे जो है वो सिलेक्शन होगा, ऑटोमेटिक जनरेटेड जो है वो मेरिट लिस्ट होगी। अब इसका क्या मतलब है, मान लीजिए अगर वन थाउजेंड जो है वो वैकेंसीज है और टेन थाउजेंड लोग उसमें अप्लाई करते हैं, तो उन टेन थाउजेंड लोग में से जिनका जो है वो परसेंटेज मार्क्स जो है वो सबसे ज़्यादा होंगे, मान लीजिए अगर सबसे पहले नंबर पे है जिसके ninety nine point nine percent marks हैं तो वो पहले नंबर पे आएगा। इसी तरह अगर किसी के नाइन्टी एट है उसके बाद वो दूसरे नंबर पे आएगा। ऐसे करते करते मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, वो टॉप के जो थाउजेंड लोग होंगे उनको ये जॉब मिल जाएगी। अभी ये डिपेंड करता है कि ये कट ऑफ वगैरह जो है वो कितना जाता है किस एरिया के लिए, बाकी कोई नहीं बता सकता है। हो सकता है जो है वो नाइन्टी परसेंट वालों की जो है वो सिलेक्शन हो जाए, हो सकता है एटी तक भी ये पहुंच जाए। तो ये सारी चीज़ें जो है वो होती है। बाकी ये सारी चीज़ें बात की है। बाकी अगर आपने किसी तरह की हायर क्वालिफिकेशन जो है वो ले रखी है तो कोई वेटेज नहीं मिलेगा इसमें। सिर्फ टेंथ के मार्क्स जो है वो देखे जाएंगे कि आपने टेंथ में कितने मार्क्स जो है वो ऑब्टेन करे हैं। तो अगर आपके टेंथ में मार्क्स अच्छे हैं तो ये मौका मत चूकेगा। एक तरह की जो है वो गवर्नमेंट जॉब ही है जिसमें आपको अच्छी खासी सैलरी पे जो है वो जॉब मिलती है। बाकी अगर अलाउंस भी डाले जाते हैं तो कोई बुरी जॉब नहीं है ये, क्योंकि post office की एक तरह से रिक्रूटमेंट है और ऐसी कोई भी जॉब अभी रही नहीं है जिसमें आपसे बिना जो है वो इंटरव्यू के, बिना जो है वो एग्ज़ाम के आपकी जो है वो सिलेक्शन हो जाए और जो जो है वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से संबंधित हो। अप्लाई कैसे करना है? बारह ग्यारह दो हज़ार जो है बीस से ग्यारह बारह दो हज़ार बीस यानी कि ग्यारह दिसंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। लिंक यहाँ पे दी है, शुरुआत में मैं उसी लिंक पे था जिस जहाँ पे जाके आपको अप्लाई करना है, जो मैंने शुरुआत में आपको बताया। उसके अलावा हेल्पलाइन नंबर यहाँ पे दिए गए हैं, अप्लाई करने में कोई प्रॉब्लम आती है, कुछ पूछना है तो इन नंबर्स पे और इस ईमेल पे आप उनसे जो है वो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो बस दोस्तों ये सारी चीज़ें जो है वो दी गई हैं उनकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। बाकी सब नोटिफिकेशन लगभग सेम है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया लगभग सेम है, लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए, अप्लाई कर सकते हैं। अभी यहाँ पे अप्लाई करने के लिए तीन सेक्शन है, रजिस्ट्रेशन, फ़ी पेमेंट और Apply Online. सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक कर देंगे वेबसाइट आपको नए पेज पे ले जाएगी। यहाँ पे आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू कर देना है और ये काम आप अपने फ़ोन से भी कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है कि कैसे करना है तो इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया था, कोशिश है कि आपको लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूं ताकि आप अपने फ़ोन से इसमें अप्लाई कर पाएँ, आपको बाहर जाके किसी को पैसे देने की ज़रूरत ना पड़े। बाकी ये सारा काम करने के बाद आप अप्लाई कर दीजिए। उसके बाद जो है वो लिस्ट बता देंगे कि रिजल्ट आ चुका है, उनके नाम जो है वो डिस्प्ले हो जाते हैं इसी वेबसाइट पर और वहाँ पे जाके आप इजीली जो है वो देख सकते हैं कि आपका नाम है उसमें या नहीं है और कितना कट ऑफ वगैरह जो है वो क्या है। तो ये थी दोस्तों रिक्रूटमेंट की इंफॉर्मेशन इंडिया पोस्ट ग्रामीण डाक सेवक की, जिसकी जो है हम लोगों ने जितनी भी बातें जो है वो आपके सामने रखी हैं वो सारी आपको समझ आ गई होंगी और इससे ज़्यादा जो है वो इसके बारे में कुछ जानने की ज़रूरत भी नहीं है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता दिया, सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो बता दिया है, सिलेक्शन जो है वो किन के चांसेस ज़्यादा है, कितने मार्क्स वालों को मौका मिल सकता है ये भी मैंने बता दिया। बाकी और ज़्यादा Job Update के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं और दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दी है। So thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड आपके कुछ क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट।